Good morning students, today I am talking about the chapter 5 year plans in India, goals and achievements इस chapter दे विच्छ मैं तो नो 5 year plans परे दसूँगी, उनना दे की मकसर ने की achievements ने ओदे बारे दसूँगी पहला अपना topic है गया, what is economic planning, ठीक है, economic planning को हुंदी है, जीरे विच्छ जो के central authority जी अपनी देश्टी सेंटर सरकार हुंदी है, बहुत सारे targets बनाओ दिया है, पांच साल दे विच्छ उनना targets नो achieve करने लिए, बहुत सारे प्रोग्राम से policies बनाई जान दिया है, ता जो एक within some time, some period of time अपना goals नो की कर सकिये, achieve कर सकिये, तो उनना targets नो complete करने वसे बहुत सारे प्रोग्राम ते policies बनाई जान देने, इस topics दे विच्छ एक चीज़ हमेशा याद रखने है, जो भी five year planning बनाओ देने, सरकार एक चीज़ हमेशा त्यांच रख दिया है, कि उनना को जो भी resources ने, वो कीने सारे limited ने, तो limited resources दी help नाल ही, social welfare करना भी होना था, main motive होंदा है, और दो planning commission बारे पढ़ दिया, इंडिया दे विच्छे 1950 दे विच्छ स्टार्ट होई सी, after independence, ठीक है, chairmanship प्रोफेसर महा बलेनिस दे अंडर होई सी, ठीक है, तो ये system जड़ा planning commission दे नाम सी, एक खतम हो जग्या सी, abolish करता सी ये system, क्योंकि इननों 2015 दे विच्छ जन्वरी दे व और social welfare ली ही कम करनेगी, तर सरकार अपने 5 साल दे प्लैन दे विच्छ एही motive राक दिया है, कि असी social point of view भी देखना है, कि लोग का पला पलाई कर सकिये, एंड इस तो इलावा GDP भी की कर सकिये, increase कर सकिये, क्यांदा सानू 5 येर प्लैनिंग दी ज़रूरत क्यों है, 5 येर प पुड़ काट गे सी, productivity लो होगी सी, तर इना नो develop कर नवस्ते ही साल नो planning commission बनाना पे, तर इंडिपेंडेस तो बाद जो planning commission बनाया, तर विद्धा help of government नाल होया, तर गौर्मेंट ने की किता, बहुत big sport किता, अपनी देश्दी economy नो, तर जो ओधी विच big investment कर किये, अपनी GDP नो increase कर सकी, हुँँ आप पढ़ांगे, directive planning and comprehensive planning, planning दो टाइपस ही होंदी है, ठीक है, पहली directive planning, ओ होंदी है, जी दे विच कि यह सरकार, जड़ी state government होगी, उना direct participation नहीं करूगी, यानि कि देश्दी growth ज़रूर होगी, बट उस growth विच स्टेट अपना कोई भी किसी भी टाइ प्रेफरेंस नहीं करूगी, एदे विच्चों main motive राखके चाल देने कि अपने supply याते demand है, ओने इंट्रेडूस करिए कि उन्दा नहीं मतलब जीना हो सके as possible grow up करिए, बट एदे विच कोई state of equilibrium होना कोई ज़रूरी नहीं होंदा है, कि यह दोनों एक दूजी दे बिलकुल बराबर जानगे, क्योंकि अपन भी पता है, अपने resources की इन्हें limited हों दे ठीक है, इस करके अपने दोनों चीज़ां एक दूजी दे बराबर नहीं हो पाँ दिया, ति एदे विच्च सरकार्दी कोई participation होगी, और एदे विच्च जादा तर जीड़ा मतलब प्रेफरेंस के प्राइवेट सेक्टर हों दे है, प्राइवेट सेक्टर ही डिसाइड कर दिया है, उन्हें की चीज़ां करनी हैं की नहीं करनी है, डाज और दॉन्स ठीक है, बट उन्ना दा पॉइंट भी एन उन चाहिए कि उन अपना जादा तर मैक्सिमम इंडविजल गेन करन ली ही काम कर देनी, ठीक है, so that the national interest does not suffer while individual gains are allowed to be maximized, तो यह लाइन दी विचो कहा रहे है कि individual gain अपना वदो अन वास्ते, यह नहीं हैगा कि कुछ भी मतलब अपनी देश जड़ी national है ना, ओ स्पांट भी ना कोई बनान कुछीज सफर करनी पहोंगी, ठीक है, तो डाइरक्टी प्लैनिं अपनियां कंपणियां देवल्प करने लिए maximum gain कर दियादी, अगर मैं comprehensive planning दी गल करना तो यह ओ सिस्टम है, जीए विच्छ गौर्मेंट की करूगी, डारेक्ट प्लैक्टी सपेश रखोगी, तो गौर्मेंटी डिसाइड करूगी कि मेंने देश नों किनना देश दी ग्रो पर नहीं हो साइड़ी, जब गौर्मेंट इंटर्फेर्नेस दी गल कर दियां, तो गौर्मेंट हमेशा, गौर्मेंट दा पहला मोटी होंदा है, कि जद इंटर्फेर्नेस किती है, तो पहला socialist, यानि कि वो लोग का नो समाज नो जरूर देख देनी, तो यानि कि comprehensive planning इसने बिवेल्प करूगी, समार सेक्टर देविचे लोग का नो सुहूलतामा चाहिए ने, या तर टाइप आफ फैसिल्टीस चाहिए ने, सब्सीडिस चाहिए ने, कोई इंवेस्मेंट चाहिए ने, सारें विच हेल्प करूगी, इसदे नाला mixed economy विच प्राइविचे मेन प्रेस्पेक्टिव होना चाहिए ने, विच की वो अपने सोशिलीजम तो पिच्छी ने ओर सागदे, ता अगर कोई प्राइविट कमपनी है, अगर वो किसे वी टाइप दा कम बिजनस कारें ने, या वदिया गेन अर्न कारें तो गेन अर्न कार साथे, बट उनना दे गेन्स या प्राफिट ना कोई सोशिल पाइविए न नुकसान ना होगे, इस करके उनना दी, एस से करके ही डरायो सरकार दी, डिरेक्ट पाडिस्पेशन हो दी है, ता जो उनना दा समाध दे विच की होगे, एक दरादा प्रापर पटिकुलर स्पोर्ट हो सके, थैंक यू झाल